राम राम किशान भाईयों, किशान भाईयों आज हम बात करेंगे FMC की जो कोरा जनाती है इसके बारे में FMC की जो कोरा जनाती है यह एक परकार का इंसिक्टि साइड होता है अर्थात यह एक परकार का किटना सक होता है आज हम इसके बारे में बात करेंगी कि इसकी डूस क्या है किस प्रकार से इसका उपयोग करना है इसमें कौन सी दवा आपको मिलानी है कौन सी नहीं मिलानी है जिससे नुक्सान हो सकता है और इसके क्या-क्या फायदे है किन-किन कीटो को कंट्रोल कर सकती है किन-किन कीटो को मार सकती है किस परकार फसल के सुरक्षा करती है इन सभी चीजों के बारे में आप आज बात करेंगे कूराजिन यह एक परकार का बहुत ही जबरदस्त इंसेक्टिसाइड होता है बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन सी दवा आप न मिला है एक्जांपल के तोर परर श्ट्रोंग एल्कलाइस जैसे सल्फर मेंक्सिंग फंगि साइड बुरियम सूदियम अमोनियम कैल्सियम लीथियम पोटैसियम इस प्रकार के जो फंगी साइड है या इस प्रकार की जो दवाएं हैं इनको आप इसके साथ मिक्स ना करें इससे दवा का प्रभाव कम हो सकता है या दवा फट सकती है उसके बाद में बात करते हैं कि कूरा जिन जो दवा होती है यहे एफ्रमसी कमबनी की आती है इस इंसेक्टी साइड का आप फ्लावरिंग स्टेज पर पौधों पर स्प्रे नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने पर पौधों में फूल गिरने की समस्या हो सकती है कि फूल आप जरूर कर लें बिना उसकी पहचान किये बिना आप पैकेट को ना खरीदें क्योंकि ऐसा करने पर आपकी जो दवा है यह काम नहीं करेगी नकली दवा मिल जाने पर आपका कार आपके फसलों के अंचार नहीं होगा इसका जो टेक्निकल नेम होता है क्लोरन ट्रा नीली प्रोल 18.5 परसंट स्थी फोर्म में पाय जाता है बात करते हैं कि यह किन किन कमबनियों की अन्नी कमबनियों की आप आती है यह टेक्निकल तो यह बासब कमबनी की वेस्टी कवर धानका कमबनी की कवर के नाम से पी आई कंबनी की कॉसको और यूपियल कंबनी की संजी के नाम से आती है किसान भाईयों या एक अंतर प्रवाहे कीट ना सक ब्रोड सिस्टेमेटिक इंसेक्टिसाइड होता है ये कीटों की तुचा में एक कैलसियम चैन पाई जाती है जिससे ये इंसेक्टिसाइड उस चैन को पूरी तरह से तोड़ देती है जिससे कीट पूरी तरह से पैरलाईज होकर मर जाता है या दवा कीटों के तुचा के संपर्क में आने से सीधे उनके सरीर में प्रवेस कर जाता है बात करते हैं कि कि फसलों में प्रयोग किन किन फसलों में इसका प्रयोग कर सकते हैं इसका टेक्निकल ने में जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर क्लोरन ट्रानी ली पुरूल अथारा दसमलो पांच परसंट होता है और ये आप किन-किन फसलों में प्रयोग कर सकती है किसान भाईयों इसके बारे में हम आपको बताएंगे किन-किन फसलों पर इसका इस्प्रे करना चाहिए मक्का, गन्ना, टमाटर, प्याज, कपास, मिर्च, बैगन, खीरा, भिंडी, तर्बूज, खर्बूज, चना, मूंग, फली, सोयावीन, सिमला, मिर्च, धान, मूंग, उलद, तूर, अरहर आध प्रकार के फसलों पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं किसान भाईयों, बात करेंगे किस कीटो को कंट्रोल करता है तो ये बी, डीवियम, लीफाफर, फल आर्मी, सेमी लूपर, फल छेदक, वात तना छेदक को ये बड़ी आसानी से ही कंट्रोल कर लेता है किसान भाईयों कभी कभी आप आपने सुना होगा कि कोराजिन थ्रिप्स माइट या इस प्रकार के कीटों को नेंतरित नहीं कर सकता है ये कोई आपको रिगमेंड करता है कोई आप से कहता है तो आप ये जान ले कि ये थ्रिप्स माइट या इस प्रकार के कीटों को नेंतरित नहीं कर सकता है किसी भी प्रकार से इसकी बात करते हैं इसकी मात्रा की तो 5 ml प्रती 15 लीटर पानी में आप घोर बना कर ख़ड़ी फसल पर छड़काव कर सकते हैं बात करते हैं कि एक एकड़ में 50-60 ml आप इसकी मात्रा को डाल सकते हैं बात करते हैं कि यह इसका रेट क्या है अलग-अलग मार्केटों में इसका रेट अलग-अलग हो सकता है किमते कम जादा हो सकती हैं 30 ml की जो फाइल होती है वो 560 रुपए की 60 ml का जो पैकिंग साइज होता है 1050 का यही 150 ml का 2100 रुपए के आज पास आपको मिल जाएगा बात करते हैं इसके प्रणाम यानि रिजल्ट की तो इसका रिजल्ट 15 दिन तक इसके अच्छे प्रणाम मिलते हैं क्योंकि इसका जो रिजल्ट है वो 15 दिनों तक ये प्रभाव फसलों पर पूर पूर रूप से अपना प्रभाव विक्सित करता है बात करते हैं छिड़काओ के समय कि जब कीड़े दिख रहे हूं तभी उस पर छिड़काओ कर दें किशान भाईयों उसका आप इंतजार ना क पूरंत छिड़काओ कर दें किसान भाईयों इसके बाद में हम बात करते हैं कि यदि आप कोरा जिन दवा या कोरा जिन का जो टेक्निकल होता है इसके अलावा आप किस दवा का प्रियोग यदि कोरा जिन नहीं मिल पाती है तो किस कंपनी की और कौन सी दवा जो किस नाम से जाती है इसका प्रियोग आप कर सकते हैं तो किसान बाईयों यदि आपको प्रेखर दवा मार्केट में नहीं उपलब दो पाती है то आप इसके ज्गा पर एंपलीगो जो कि शिंटा कमपणी का दवा आता है इसका प्रियोग कर सकते हैं इसका जो टेक्निकल नेम होता है कुरालंट्रा नीली प्रोल प्लस लेमडा सैलोथरीन इसमें दूनों मिक्स होता है अर्थात कुरा जिन से भी बहतर रिजल्ट अम्पलीगो जो की सेजिंटा कमपनी का आता है ये आपको उससे अच्छा कि बाद ही इसका चलकाव करें और इसके साथ साथ सिल्कान बेसी स्टीकर जरूर मिला गए बात करते हैं किसान भाईयों कि यदि आप कुरा जिन दवा का प्रियोग करते हैं किसान भाईयों तो आपकी फसलों में जो उपज है या कीटों का प्रभाव है किसान भाईयों वे बहुत ही कम हो जाता है और अन्य दवाईयों की पेक्षाक जो कूरा जिंदवा है इसका लंबा रिजल्ट होता है या साधारान दवाईयों को आप स्प्रे करते हैं यदे आपके फसलों में कीट लग गए हैं तो उसका रिजल्ट आपको साथ से आठ दिन देखने को मिलेगा और इसका रिजल्ट आपको 12 से 15 दिन देखने को मिलता है तो इस प्रकार आप कोरा जिनका परियोग करके अपनी फसलों को आप सुरच्छित रख सकते हैं किसान भाईयों जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सस्क्राइब लाइक और सियर जरूर करें जय जवान जय किस करें